In an industrial process 10 kg of water per hour is to be heated from 20 degree Celsius to 80 degree Celsius. ठीक है, कोई इंडस्ट्रियल प्रोसेस है उसमें हमें एक घंटे में पर आवर हमें 10 किलो पानी चाहिए और उसको हम हीट कर रहे हैं कितने टेम्परेचर से कितने तक, 20 से 80 तक। और इसके लिए हमने स्टीम यूज़ कर रहे हैं और स्टीम जो है वो सुपर हीटेड स्टीम है, उसका टेम्परेचर 100 नहीं है, 150 डिग्री सेल्सियस है। तो steam condense in the coil and return to the boiler at the 90 degree Celsius. तो अब स्टीम जब हीट ट्रांसफर कर रही है तो क्या करेगी स्टीम, जरा समझना, तीन स्टेजेस में स्टीम हीट ट्रांसफर कर रही है। पहली स्टेज जो है वो 150 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस की स्टीम बनेगी, स्टीम की स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी यूज होगी, दी हुई है आपको। फिर वो स्टीम कंडेंस होगी, यानी 100 डिग्री सेल्सियस के उबलते हुए पानी में कन्वर्ट होगी। फिर जो 100 डिग्री सेल्सियस का पानी है उसका टेम्परेचर घट के 90 डिग्री सेल्सियस होगा, तब जाके वो जो है वो बॉयलर में कंडेंस वाटर जो है वो बॉयलर में वापस जाएगा। यानी जो स्टीम है जिससे पानी गर्म हो रहा है वो स्टीम तीन स्टेजेस में हीट दे रही है। अभी पूछ रहे हैं how many KG of steam is required per hour, एक घंटे में हमें कितनी स्टीम लग जाएगी। ठीक है, तो हम निकालते हैं। तो पहले हम ये निकालेंगे एक घंटे में आपको कितनी हीट चाहिए। तो हम एक घंटे में 10 केजी पानी गर्म कर रहे हैं और टेम्परेचर उसका बढ़ा रहे हैं 20 डिग्री सेल्सियस से बढ़ा के कर रहे हैं 80 डिग्री सेल्सियस। तो कितनी हीट लग जाएगी एक घंटे में, तो वो निकालेंगे। तो फॉर्मूला क्या होगा, M S delta T. मास है 10 के जी, उसको ग्राम्स में कन्वर्ट करेंगे तो ये 10,000 हो जाएगा। स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी होती है 1 कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस, और कितना टेम्परेचर आप बढ़ा रहे हो, 60 डिग्री सेल्सियस आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो। तो ये आपका आ जाएगा सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव कैलोरी, इतनी हीट आपको चाहिए हर घंटे। अभी हीट कौन दे रही है, स्टीम दे रही है। मान लीजिए एम ग्राम, ग्राम में ही बना रहा हूँ मैं, ठीक है, बाद में केजी में जरूरत पड़ेगी तो कन्वर्ट कर लेंगे। एम ग्राम स्टीम जो है इस काम के लिए मान लिया सफिशिएंट होगी। तो जरा देखते हैं वो कितनी हीट देगी। तो पहली स्टेज क्या है स्टीम की, तो वो है 150 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस। फिर दूसरी स्टीम क्या है, कंडेंसेशन 100 डिग्री सेल्सियस की जो स्टीम है उसको 100 डिग्री सेल्सियस के वाटर में कन्वर्ट करना, उसमें हीट देगी। फिर तीसरी स्टेज क्या है कि अब 90 डिग्री सेल्सियस के वाटर में कन्वर्ट करना, तीसरी स्टेज में हीट देगी। तो पहली स्टेज में कितनी हीट मिलने वाली है, M S delta T. M S आपको 1 ही दिया है, 1 कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस, स्टीम का भी 1 दिया है, पानी का भी 1 होता है, ठीक। इंटू टेम्परेचर कितना ड्रॉप किया, 50, पहली स्टेज की हीट। दूसरी स्टेज में हीट कितनी होगी, तो वो एम इंटू एल होगी, क्योंकि ये फेज चेंज हो रहा है, तो वो क्या होगी, एम इंटू एल, तो वो जाएगी एम इंटू फाइव फोर्टी। और तीसरी स्टेज में 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आपने ड्रॉ किया, तो फिर से M S delta T, M, अब तो पानी की स्पेसिफिक हीट डालेंगे 1 और टेम्परेचर कितना ड्रॉप किया 10, और इन तीनों का जो सम होना चाहिए वो आपका सिक्स इंटू टेन की पावर फाइव के बराबर होना चाहिए। तो जरा सॉल्व करेंगे तो ये 10 और ये 50, तो ये कितना हो जाएगा 60, 60 और 540 तो ये 600 हो गया। M into six hundred is equal to six into ten की पावर फाइव। तो जो आप इसको डिवाइड करोगे तो जो एम आ रहा है वो 10 की पावर 3 आ जा रहा है ग्राम्स।
Clear? तो कितनी स्टीम चाहिए होगी आपको? आपको वन के जी स्टीम चाहिए होगी पर आवर, हर घंटे। So your answer is B part. Clear? अगला क्वेश्चन करते हैं। Two identical conducting rods A B and C D, एक रॉड है ए बी और एक रॉड है सी डी, ये आइडेंटिकल कंडक्टिंग रॉड्स हैं और एक कंडक्टिंग रिंग से अटैच्ड है डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट पे। एक पॉइंट बी पे, बी यहाँ अटैच्ड है और सी पॉइंट यहाँ अटैच्ड है। The radius of the ring is equal to the length of the rod. ये समझ में आया आपको? रेडियस ऑफ द रिंग जो है वो लेंथ ऑफ द रॉड के बराबर। अगर इसकी लेंथ एल है, इसकी लेंथ एल है, तो इसकी जो रेडियस होगी वो भी किसके बराबर है? एल के बराबर है। अच्छा, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन और थर्मल कंडक्टिविटी जो है वो रॉड और रिंग सबका सेम है। पॉइंट ए और डी का टेम्परेचर आपको दिया है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस और जीरो डिग्री सेल्सियस। सी का टेम्परेचर आपसे पूछा गया है। क्लियर? तो इसको कैसे सेटल करेंगे समझिए। देखिए, अगर मैं कहूँ कि इस रॉड का थर्मल रेजिस्टेंस आर है, तो इस रॉड का भी थर्मल रेजिस्टेंस क्या होगा? आर। तो इस सेमी सर्कुलर पार्ट का थर्मल रेजिस्टेंस कितना होगा? तो इसकी लेंथ कितनी होगी? तो इसकी लेंथ होगी पाई आर, और आर एल के बराबर है। तो जब लेंथ एल थी तो थर्मल रेजिस्टेंस आर हुआ, तो जब लेंथ पाई एल होगी तो थर्मल रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? पाई आर हो जाएगा। तो इसका जो थर्मल रेजिस्टेंस होगा वो पाई आर होगा, और इसका जो थर्मल रेजिस्टेंस होगा वो भी क्या होगा? पाई आर। मैंने इसलिए ऐसा किया कि लेंथ अगर पाई टाइम्स हो जा रही है तो थर्मल रेजिस्टेंस भी पाई टाइम हो जाएगा, क्योंकि थर्मल कंडक्टिविटी और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ये दोनों सेम दिए। तो अब जो आपका क्वेश्चन बना वो सिंपल इस तरह से बन गया। इसका टेम्परेचर कितना है? हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ओम्स लॉ लगाएँगे हम। इसका टेम्परेचर कितना है? जीरो डिग्री सेल्सियस, और यहाँ का टेम्परेचर आपसे पूछा जा रहा है कि सी पॉइंट का टेम्परेचर टी सी बता दीजिए। तो सबसे पहले इनको हम सेटल कर लेते हैं। ये सॉरी, ये डायग्राम थोड़ा गड़बड़ कर दिया मैंने। ये पूरा एक ही रेजिस्टेंस है ऊपर सिंगल, और ये नीचे भी पूरा क्या है? एक ही रेजिस्टेंस है, और यहाँ पे ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस आर है, ये रेजिस्टेंस आर है, ये कितना रेजिस्टेंस, ये पाई आर है, और ये वाला रेजिस्टेंस भी कितना है? पाई आर। इसका टेम्परेचर आपको दिया है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, और इसका टेम्परेचर दिया है जीरो डिग्री सेल्सियस, और इसका टेम्परेचर आपको फाइंड करना है, ये कितना होगा टीसी फाइंड करना है। तो हम कैसे करेंगे इसको, इसमें ओम्स लॉ लगेगा, आराम से सेटल करेंगे। देखिए ये दोनों किसमें आपके पैरेलल में, तो पैरेलल में नेट रेजिस्टेंस कितना होगा? पाई आर और पाई पाई आर अगर पैरेलल में तो नेट रेजिस्टेंस हो जाएगा पाई आर बाई टू, और उसके बाद फिर ये आर किसमें है? सीरीज में, तो इधर वाली पूरी ब्रांच का नेट रेजिस्टेंस कितना हो गया? तो ये हो गया R plus pi R by two.
ये पॉइंट हो गया आपका सी, और इधर कितना रेजिस्टेंस है, ये आर है। ये टेम्परेचर कितना है, 100 डिग्री सेल्सियस, ये टेम्परेचर कितना है, 0 डिग्री सेल्सियस। टी सी आपसे पूछा गया। तो अब ये सेटअप बहुत ही सिंप्लीफाइड हो गया। अब ये दोनों सीरीज में है, तो जो हीट करंट इसमें फ्लो हो रही होगी वही हीट करंट इसमें फ्लो हो रही होगी, और हम टीसी फाइंड कर लेंगे। देखिए जो इसमें हीट करंट फ्लो हो रही होगी वो हो रही होगी 100 minus T C upon thermal resistance and that is R times one plus pi by two. और इधर जो हीट करंट फ्लो हो रही होगी वो हो रही होगी T C minus zero upon R. तो आर से आर हम क्या कर देंगे, कैंसिल आउट, इसको इधर मल्टीप्लाई करो आप, ठीक। और यहाँ से आपको क्या निकाल लेना है, T C, pi by two की वैल्यू भी डालनी पड़ेगी आपको, ठीक है। पाई होता है थ्री पॉइंट वन फोर, जब आप पॉइंट टू करोगे तो ये आपका आ जाएगा वन पॉइंट फाइव सेवन, और प्लस वन करेंगे तो ये आ जाएगा टू पॉइंट फाइव सेवन। तो हंड्रेड माइनस टी सी जो आपका आया वो आपका आ गया two point five seven T C. तो इस टी सी को इधर और ले आएंगे तो ये बन जाएगा थ्री पॉइंट फाइव सेवन। तो यहाँ से टी सी जो मिल रहा है वो hundred upon three point five seven मिल रहा है। इसका मतलब आंसर पच्चीस से तो ज़्यादा होगा, लेकिन थर्टी सेवन तक तो कहाँ पहुँचने वाला, थर्टी थ्री से कम ही होने वाला है। तो उसमें एक ही आंसर दिया और वो आंसर क्या बनेगा आपका, twenty eight degree, C part. Clear. A ring consist of two parts A D B and A C B. दो हिस्से हैं, एक तो ए डी बी पार्ट है, ये नीचे वाला जो हिस्सा है वो ए डी बी है, और जो ऊपर वाला हिस्सा है वो ए सी बी है। और ये कह रहे हैं ए सी बी की लेंथ ए डी बी से तीन गुना है, ठीक। नीचे वाले की लेंथ अगर एल है तो ऊपर वाले की लेंथ क्या होगी, थ्री एल, ठीक। ऑफ सेम कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी दोनों की सेम है। Carries an amount of heat H, और कितनी हीट सप्लाई कर रहे हैं वो, कितनी हीट कैरी कर रहे हैं दोनों हिस्से मिला के, पूरी रिंग जो है वो कितनी हीट कंडक्ट कर रही है, एच। यानी कुछ हीट यहाँ से कंडक्ट हो रही होगी और कुछ हीट यहाँ से कंडक्ट हो रही होगी, ठीक है। यहाँ से इसका टेम्परेचर कितना है, टी वन, और इस एंड का टेम्परेचर कितना है, टी टू। यहाँ से हीट आ रही होगी, कुछ हीट ये नीचे वाले हिस्से से आएगी, कुछ हीट ऊपर वाले हिस्से से आएगी, और इस तरह से ये हीट वापस चली जाएगी। तो ये जो हीट कंडक्ट हो रही है वो कितनी कितनी कही है उन्होंने, वो एच है। अब क्या कह रहे हैं, the ADB part is now replaced by another metal keeping the temperature T one and T two constant. ADB को हमने हटा के दूसरा मेटल यहाँ लगा दिया, ठीक है। लेंथ तो सेम ही रहेगी उसके, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन भी सेम ही रहेगा, बिल्कुल सेम दिखेगा, बट मटेरियल अलग होगा, मेटल अलग है, ठीक है। Replaced with another metal, metal कहा है उन्होंने, मेटल अलग है बस, ठीक है। तो इसको हटा के एक दूसरा मेटल लगा दिया है और कह रहे हैं अब जो हीट इंक्री हीट में जो इंक्रीमेंट हो गया है, हीट जो है वो पहले H amount of heat transfer हो रहा था, अब two H amount of heat transfer हो रहा है। ये बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। तो देखिए कैसे सेटल करेंगे इसको। मान लिया पहले थर्मल कंडक्टिविटी के थी और लेंथ मैं इसकी एल मान रहा हूँ, इसकी लेंथ एल, तो इसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, थ्री एल।
तो जो HEAT फ्लो होता है, amount of heat flow D Q by D T, वो होता है temperature difference upon thermal resistance. T one minus T two temperature difference हो गया और नीचे लिखेंगे थर्मल रेजिस्टेंस। अब थर्मल रेजिस्टेंस कितना होगा, तो ये दोनों पैरेलल में कनेक्टेड हैं और पैरेलल में थर्मल रेजिस्टेंस होता है R one R two upon R one plus R two. तो पैरेलल में आएगा R one R two upon R one plus R two. Clear? चाहो तो इसको आप ऊपर ले जाओ और आर वन आर टू से डिवाइड करो तो एक थोड़ा सिंपल इक्वेशन जैसी दिखेगी आपको, D Q by D T is equal to दिखेगा आपको T one minus T two into one by R one plus one by R two. थोड़ी बेहतर इक्वेशन। तो जब हम पहले केस में लगाएँगे तो पहले D Q by D T कितना दिया, H equal to temperature difference तो वही है T one minus T two. ऊपर वाले का जो रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है L rho L upon A या एल अपॉन के। रेजिस्टेंस का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, एल अपॉन के। तो ऊपर वाले का जो रेजिस्टेंस होगा वो हो जाएगा three L upon K A plus नीचे वाले का रेजिस्टेंस होगा एल अपॉन के ए। ये पहली इक्वेशन बन गई। अब दूसरे केस में जो नेट जो HEAT फ्लो हो रहा है वो बढ़ के टू एच हो गया। <coughs> तो दूसरे केस में जो टेम्परेचर डिफरेंस है वो तो वही है, T one minus T two ही है, लेकिन थर्मल रेजिस्टेंस में चेंजेस आएँगे। एल वन आर वन में कोई चेंज नहीं है, आर वन वही है three L by K. R two में चेंज आएगा और आर टू में चेंज ये है, लेंथ में कोई चेंज नहीं है, थर्मल कंडक्टिविटी कुछ और हुई है के डैश इंटू ए। ये दो इक्वेशन बन गई। अब हमको अगर सॉल्व करना है तो हम क्या करते हैं, दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर देते हैं। तो ये इससे ये कैंसिल आउट हो गया, यहाँ से ये कैंसिल आउट हुआ, तो इस तरफ तो आपका आएगा हाफ, ठीक। इधर क्या आने वाला समझते हैं। ये एल और एल कॉमन लेके इस एल और एल से कैंसिल आउट हो गए, ये ए और ए कॉमन लेके इस ए और ए से कैंसिल आउट हो गया, तो इधर जो बचा वो बचा, ऊपर क्या बचा के बाई थ्री प्लस के, तो ये ऊपर हो गया फोर के बाई थ्री, और नीचे कितना आ जाएगा के by three plus K dash, K by three plus K dash. Cross multiply करते हैं, के बाई थ्री इधर पहुंचेगा प्लस के डैश, ये दोनों इधर आ गए, इस तरफ कितना आएगा तो इधर आ जाएगा एट के बाई थ्री, तो के डैश जो आपका आएगा वो एट के by three minus K by three, so your answer is seven K by three. तो जो नया मेटल है उसकी जो थर्मल कंडक्टिविटी है वो seven by three times of original के बराबर होगी। ए पार्ट आपका क्या बनेगा, आंसर बनेगा, ठीक है। अब हम करेंगे 47।
Water is being boiled in a flat bottom kettle placed on a stove. Bottom का एरिया आपको दिया है, आपको थिकनेस दी है, और कितनी स्टीम प्रोड्यूस हो रही है पर सेकंड उस केटल में से, तो वो आपको दी हुई है। इनर और outer temperature, the difference of the temperature between the inner and the outer surface of the bottom. ठीक है, ड्रॉ करेंगे डायग्राम। जैसे मान लीजिए एक केटल है, केटल क्या एक वेसल की तरह बना लेते हैं, ये इसका बॉटम है और यहाँ पे हम स्टोव की फ्लेम है ये, और इसमें पानी भरा हुआ है, और पर सेकंड कितनी HEAT प्रोड्यूस हो रही है, सॉरी पर, पर सेकंड कितनी स्टीम बन रही है यहाँ से, वो आपको दिया हुआ कि एक ग्राम स्टीम जो है वो पर मिनट बन रही है। अब आपको क्या क्या दिया हुआ है, इसका आपको एरिया पता है, इसकी थिकनेस आपको पता है, एक्स कह देता हूँ मैं इसको या एल कह देता हूँ, थिकनेस इसको क्या कह देता हूँ, एल कह देता हूँ, ये सब कुछ पता है आपको। आपको निकालना क्या है, then the difference of the temperature between the inner and the outer surface of the bottom. Temperature difference पूछा है कि इन दोनों सरफेस के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस कितना होगा। टेम्परेचर डिफरेंस होगा तभी तो HEAT फ्लो करेगी, और जब HEAT फ्लो करेगी तो ये जो पानी है वो किसमें कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, बॉयल तो कर ही रहा है, पानी जो है वो किसमें कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा, स्टीम में कन्वर्ट होना शुरू हो जाएगा। बाकी थर्मल कंडक्टिविटी भी पता है आपको और लेटेंट HEAT भी पता है। ठीक है, तो आप ये बताइए कि एक सेकंड में कितनी HEAT पहुँच रही होगी। तो एक मिनट में एक ग्राम स्टीम कन्वर्ट हो रही है, आराम से समझेंगे, एक मिनट में एक ग्राम जो है उबलता हुआ पानी स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है, यानी एक मिनट में जो HEAT ट्रांसफर हो रहा होगा वो 540 कैलोरी हो रहा होगा एक मिनट में। तो एक सेकंड में कितना होगा, तो डिवाइडेड बाई 60, इतने कैलोरी HEAT ट्रांसफर होगा पर सेकंड। और कैलोरी में ही रहने देते हैं क्योंकि जो HEAT कैपेसिटी है वो भी कैलोरी में ही दी है, सॉरी कंडक्टिविटी जो है वो भी किसमें दी है आपको, कैलोरी में ही दी हुई है। ठीक है, यूनिट के हिसाब से हम यूनिट हम जो है वो ढंग से यूज करेंगे। तो ये होगा रेट ऑफ HEAT ट्रांसफर, इससे ये कैंसिल आउट करेंगे, 9 कैलोरी पर सेकंड HEAT ट्रांसफर हो रहा होगा। और जो HEAT ट्रांसफर का फॉर्मूला होता है, HEAT ट्रांसफर जो होता है वो किसके बराबर होता है, वो होता है आपका temperature difference upon thermal resistance. Thermal resistance क्या होगा, एल अपॉन के ए। तो ये तो आपने डाला कैलोरी पर सेकंड, ठीक। डेल्टा टी आपको निकालना है। के की जो यूनिट है वो है calorie per centimetre inverse per degree Celsius per second. तो लेंथ की जो यूनिट होगी वो हम सेंटीमीटर में ही डालेंगे।
तो के की वैल्यू आप किसमें डालोगे? के की वैल्यू पॉइंट फाइव, तो एरिया जो आप डालोगे वो सेंटीमीटर स्क्वायर, बहुत अच्छा। लेंथ भी हम किसमें डालेंगे? सेंटीमीटर में ही डालेंगे, तो दो मिलीमीटर को हम किसमें डालेंगे? सेंटीमीटर में। तो सारी वैल्यू डालना शुरू करते हैं फिर। तो ये तो हो गया आपका नाइन, डेल्टा टी आपको निकालना है, के की वैल्यू है हाफ, पॉइंट फाइव मतलब हाफ, एरिया है आपका थ्री हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर, और जो लेंथ है वो वन मिली टू मिलीमीटर है, टू मिलीमीटर का मतलब हो जाएगा पॉइंट टू सेंटीमीटर। तो अगर ये पॉइंट हटाएँगे तो यहाँ एक जीरो और बढ़ जाएगा, तो यहाँ से जो डेल्टा टी आपका आने वाला है, इसको इधर मल्टीप्लाई करते हैं एटीन, ये टू भी और पहुँच जाएगा ऊपर, और divided by three thousand, twelve upon thousand, so it is point zero one two degree Celsius. ये जो होगा ये होगा temperature difference. So your answer is D part.